Welcome to our channel Broken Codes. आज के इस वीडियो में हम उत्तराखंड के कुछ प्रमुख नगरों के व प्रमुख पर्वतों के प्राचीन नाम जानेंगे और उनसे related important multiple choice questions cover करेंगे। तो आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है, रैमजे नगर किसका पुराना नाम है? Whose old name is Ramjee Nagar? Ramnagar, Nainital, Rudrapur व काशीपुर। क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर है option number A, Ramnagar. Question number 2 है, सौर क्षेत्र किसका पुराना नाम है? Whose old name is Saur Kshetra? Dwarahat, Pithoragarh, Kausani, Bageshwar. Saur Kshetra option number B, Pithoragarh को ही पुराने समय में सौर क्षेत्र के नाम से बुलाया जाता था। क्वेश्चन नंबर 3 है, छोटा कैलाश या आदि कैलाश किसका पुराना नाम है? हुज ओल्ड नेम is छोटा कैलाश और आदि कैलाश। कैलाश पर्वत, छिपलाकोट पर्वत, ओम पर्वत और नन ऑफ these. इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ओम पर्वत। ओम पर्वत को ही पुराने समय में छोटा कैलाश या आदि कैलाश कहते थे। यह है ओम पर्वत की फोटो। यह है ओम पर्वत। यहाँ पर आपको ओम का साइन साफ क्लियर दिखाई दे सकता है। स्नोफॉल के बाद यहाँ पर जब सनलाइट रिफ्लेक्ट होती है तो ये ओम का साइन और भी क्लियर दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर 4 है, अर्ध कैलाश किसका पुराना नाम है? Ardh Kailash is the old name of Kailash Parvat, Chhiplakot Parvat, Om Parvat, none of these. Question number 4 का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, छिपलाकोट पर्वत। छिपलाकोट पर्वत को ही पुराने समय में अर्ध कैलाश के नाम से भी जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर 5 है, ब्रह्मपुर किसका पुराना नाम है? Brahmapur is the old name of Kedarnath, Badrinath, Tungnath और श्रीनगर। क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, श्रीनगर को ही पुराने समय में ब्रह्मपुर के नाम से जानते थे। श्रीनगर को दो और नामों से भी पुराने समय में जाना जाता था, एक है श्रीपुर और दूसरा है श्री क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर 6 है, बलना किसका पुराना नाम है? Balna is the old name of Dwarahat, Pithoragarh, Kausani और बागेश्वर। क्वेश्चन नंबर 6 का answer option number C, Kausani. Kausani को ही पुराने समय में बलना के नाम से भी जाना जाता था और कौसानी को ही भारत का स्विट्जरलैंड भी बोला जाता है, भारत का स्विट्जरलैंड। क्वेश्चन नंबर 7 है, उत्तर का गया किसे कहा जाता है? Who is known as the Gaya of north? Devprayag, Kotdwar, Kotiprayag, Vishnuprayag. Kotiprayag को उत्तर का गया कहा जाता है और कोटिप्रयाग है रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में। क्वेश्चन नंबर 8 है, रुद्रावत व पुनाड किसके प्राचीन नाम है? Rudrawat and Punad are the ancient name of Devprayag, Vishnuprayag, Rudraprayag व कोटद्वार। क्वेश्चन नंबर 8 का answer option number C, Rudraprayag. Rudraprayag को ही पुराने समय में रुद्रावत व पुनाड के नाम से जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर 9 है, उषा मठ किसका प्राचीन नाम है? Whose ancient name is Usha Math? Joshimath, Ukhimath, Rishikesh, Kalsi. Question number 9 का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊखीमठ। ऊखीमठ को पुराने समय में उषा मठ के नाम से जानते थे।
क्वेश्चन नंबर 10 है, काली कुमाऊं किसका प्राचीन नाम है? Whose ancient name is Kali Kumaon? Kalsi, Champawat, Bageshwar, Pithoragarh. Question number 10 का आंसर है बी, चंपावत को ही काली कुमाऊं के नाम से जाना जाता था। और चंपावत के दो और पुराने नाम भी हैं, एक है कुंभू और दूसरा चंपावती। क्वेश्चन नंबर 11 है, गोविषाण किसका प्राचीन नाम है? Which city ancient name is Govishan? Gopeshwar, Gangolihat, Gairsain और काशीपुर। ऑप्शन नंबर डी, काशीपुर को ही पुराने समय में गोविषाण के नाम से जाना जाता था। काशीपुर और गोविषाण को मैनचेस्टर ऑफ हिल्स भी कहा जाता है, Manchester of hills. Question number 12 है, गोरखमत्ता व बख्शी किसका प्राचीन नाम है? Gorakhmatta and Bakshi are the ancient name of Sitarganj, Bageshwar, Nanakmatta, Tanakpur. Question number 12 का answer option number C, Nanakmatta. Nanakmatta को ही गोरखमत्ता व बख्शी के नाम से जाना जाता है। और नानकमत्ता को कुमाऊं का अन्न भंडार भी कहा जाता है, कुमाऊं क्षेत्र का अन्न भंडार, क्योंकि यहाँ पर खेती करने का जो इलाका है वो बहुत ही अच्छा और उपजाऊ है। क्वेश्चन नंबर 13 है, एक चक्र किसका प्राचीन नाम है? Ek Chakra is the ancient name of Champawat, Rishikesh, Haridwar, Chakrata. Option number D, Chakrata को ही पुराने समय में एक चक्र के नाम से जानते थे। क्वेश्चन नंबर 12 है, मुनि की रेती किसका प्राचीन नाम है? Muni ki Reti is the ancient name of Haridwar, Kedarnath, Badrinath, Rishikesh. Muni ki Reti option number D, Rishikesh को पुराने समय में मुनि की रेती भी बोला जाता था। क्वेश्चन नंबर 15 है, खगमरा कोट किसका प्राचीन नाम है? Khagmara Kot is the ancient name of Almora, Pauri, Khatima, Roorkee. Option number A Almora is the right answer. Almora को ही पुराने समय में खगमरा कोट भी कहते थे। तो क्वेश्चन नंबर 15, सो अल्मोड़ा के और भी प्राचीन नाम है, जैसे राजनगर, आलमनगर और इसे ताम्रनगरी भी बोला जाता था, ताम्रनगरी, ठीक है। और बाल मिठाई का घर, बाल मिठाई का घर। क्वेश्चन नंबर 16 है, कालकोटी या काल पर्वत किसका प्राचीन नाम है? कालकोटी और Kal Parvat is the ancient name of Kailash Parvat, Kalsi, Kotdwar, Hemkund. तो क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर है option number B, Kalsi. Kalsi को पुराने समय में कालकोटी या काल पर्वत भी कहते थे। और कालसी को पुराने समय में कालशीला व कालकूट के नाम से भी जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर 17 है, पृथ्वीपुर व शिवभूमि किसका प्राचीन नाम है? Whose ancient name is Prithvipur and Shivbhumi? Dehradun, Haridwar, Kedarnath और तुंगनाथ। क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर है option number A, Dehradun. Dehradun को ही पुराने समय में पृथ्वीपुर या शिवभूमि के नाम से जानते थे। देहरादून के और भी नाम है, जैसे सैनिक नगर भी बोला जाता है, इसे लीची नगर भी बोला जाता है और इसे वन संस्थान नगर भी बोला जाता है।
क्वेश्चन नंबर 18 है, सुदर्शन क्षेत्र व इंद्रप्रयाग किसका प्राचीन नाम है? Whose ancient name is Sudarshan Kshetra and Indraprayag? Vishnuprayag, Karnaprayag, Devprayag, Rudraprayag. Question number 18 का answer option number C, Devprayag. Devprayag को पुराने समय में सुदर्शन क्षेत्र या इंद्रप्रयाग के नाम से भी जानते थे। क्वेश्चन नंबर 19 है, गौस्थल किसका प्राचीन नाम है? Gausthal is the ancient name of Gauchar, Gopeshwar, Auli या Munsyari. Gopeshwar option number B is the right answer. Gopeshwar के पुराने समय में गौस्थल के नाम से भी जानते थे। क्वेश्चन नंबर 20 है, कीर्तिपुर या योशी किसका प्राचीन नाम है? कीर्तिपुर और Yoshi is the ancient name of Rudrapur, Tanakpur, Joshimath और Dharchula. Option number C Joshimath is the right answer. Joshimath के पुराने समय में कीर्तिपुर या योशी के नाम से जानते थे। जोशीमठ को प्राचीन समय में ज्योतिर्मठ के नाम से भी जाना जाता था। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए Keep Studying.